किसान साथियों नमस्कार आप सब का हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में आज हमारे फार्म पर दो महमान हैं एक है परशुन भारदवाज जी जो मेरे बाई तरफ खड़े हैं ये गाउं अत्रोली जिला अलिगड के रहने वाले हैं और जो मेरी दाई तरफ हैं इनके नाना जी है नरेश कुमार चोहान जी जो डिबई गाउं के हैं उसके पास परसुन ने मुझसे लगबग एक महीना पहले से बात सुरू की थी कि सर मुझे कुछ पोधे चाहिए तो मैंने सोचा बच्चे हैं वैसे ही बात करते रहते हैं हाँ हाँ ले जाना इस तरह से करना कौन अली गड़सा आएगा इतनी दूर से पोधे लेने के लिए लेकिन कुछ लोग होते हैं जो मुझे बहुत प्यार करते हैं और सम्मान भी देते हैं और मुझे पर विश्वास भी करते हैं और मुझे उम्मीद है कि मैं इस विश्वास को कायम रखूंगा चुकि मेरी एक ही चीज की गारंटी है कि जो चीज मैं कहता हूँ वो मिलेगी और बहुत स्वस्त मिलेगी जैसे अली गड़ में मेरे बहुत अच्छे एक किसान है डॉक्टर विजे कुमार गोतम जो जले सर तैसील है उसके हैं वैसे वो एटा जिले में पड़ता है लेकिन अक्सर वहां से निकल कर जब मैं जाता हूँ तो उनके पास जाता हूँ और मुझे उनकी याद आ जाती है किसान सातियों इन्होंने लगबग साड़े चार सो पेड मुझसे लिए हैं जिसमें से अमरूद की विभिन पर जातिया है वो परसुन जी बताएंगे क्या क्या लि सर मेरा नाम प्रसुन भारत दो आज है मैं अतरौली तैसिल का जिलालिगण का रहने वाला हूँ और खेती की मामले में बहुत ही अग्रसर हूँ और इससे प्रेम सा हो गया है और अमरूद और बागवानी की छेतर में मैंने आपकी वीडियो देखी तो मुझे अलग ही आप के पास आया वीडियो देखने के बाद और मैंने सर से अमरूद के ताइवान पिंक ताइवान वाइट और इसार सफेदा कुछ अन्य पर जाती भी परसुन जी परसुन जी के बारे में मैं थोड़ा और बताना चाहूंगा परसुन जी बहुत पढ़े लिखे इंसान है और क्यासा अपनी बैक्ग्राउंड और जो क्वालिफिकेशन है वह भी मैंने मैं से मैच से किया है एसम कॉली चंदोसी से और मेसी लेक्ट्रोनिक्स में डियन कॉली मिरेट से किया है और बीयड किया है मैं सिक्षा के छेतर में जा चुका था और एक पीजीटी फिजिक्स की न इसमें जो जिला लेवल पर है हाँ जी मैं एक अलिगर जिले में एक ठाकुर मानमेंद्र प्रताब सिंग मानिनी है एमेल सी की दुवारा सम्मानित हूं और किसानों के लिए एक मिसाल बनकर उसमें हुआ हूँ और 11 मा नंबर आया हुआ है मेरा और काफी एक खेती की मामले म मुझे पुरुषकार अन्य पुरुषकार भी मिले हैं एक सम्मानित किसान भी हूँ मैं अब मिलते हैं इनके नाना जी से और यह जानने की कोशिश करेंगे कि इन्होंने प्रसुन भार्दवाज को यह क्यों किया प्रेरित किया कि आप नोकरी छोड़कर आप जो हना इसमें खेती में करो तो यह इनके नाना जी आप चोहन साब अपना परिचे दी जी से नरिसकुमार चोहन ग्राउं खरकबारी डिवाई से हूँ जिला बुलेंसर से हूँ मैं सच्छा के छेत्र में में हंदी शाहित वह संस्क्रशाहित से हूँ लेकिन मेरी रोचकता करशी में अध इतना प्रभावत हुआ कि मैंने प्रसुन भारतवाज को इतना प्रेड़त किया कि वहां से पोधे लेने अवश्चे चलेंगे क्यों कि यहां पर हमें क्वाल्टी या और जो विश्वास है वह विश्वास की खातर ही हम यहां से पोधा लेने हैं यूट्यूब पर बहुत हैं मेरी तो इतनी वीडियो नहीं चलती ज्यादा व्यूज भी नहीं है और लोग सोचते हैं मुझे बहुत इससे धनकी प्राप्ती हो रही है ऐसा भी कुछ नहीं है तो आप मेरी वीडियो ही क्यों पसंद करते हैं इस चेतर आपकी वीडियो में सचाय अधिक है बलकि और चेतर देखी जाए तो ऑर वीडियो और का वीडियो देखी है नंकि कैनि काल पनेकता कोई देखने को नहीं मिली इसलिए ही आपकी वीडियो हमादे पसंद करते हैं जैसा मैं वीडियो में बताता हूँ वैसा ही फार्म मिला उसी तरह से मिला चीसान साथ्यों मेरे पास कि मुझे दस बिगह में अंजीर लगानी है तो मैंने उनको बताया कि आप अपने इस निर्णे पर पुनर विचार करें और कुछ और सोचे तो उन्होंने कहा कि मैं कुछ दिन में आता हूं नहीं तो मेरे लिए यह बहुत साधारन था मैं उनको जितने 900 पोधे चाहिए थे उ इसकी बिकरी किस प्रकार होगी, ये बाते ध्यान में रखकर भी, किस प्रकार करना है ये मैं उन लोगों को सुझाव देता हूं, साध यही कारण है कि परति वर्स धीरे-धीरे ये काम बढ़ रहा है। और मेरी लिपता इसमें अधिक हो रही है और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब लोग विश्वास कराते हैं मैं कोशिस करूँगा कि ये विश्वास उनका बनाए इसी के साथ विदा लेता हूँ धन्यवाद नमस्कार जैहिन जैभारत बंदेवातरम